नमस्कार, मैं हूं खुशबू हजारे, आप देख रहे हैं खबर ठिकाना। हरियाणा के विधानसभा सत्र में बजट पे चर्चा के दौरान एक ऐसी बात हुई जिसकी चर्चा अब सभी तरफ है। विधानसभा में एक विधायक का पहनावा जो है वो लोगों की खास करके चर्चा का विषय रहा। विधायक नीरज शर्मा ने आज सदन में धोती पहन रखी थी और एक शॉल डाल रखी थी और उनका इस तरीके का पहनावा ही सबका सवाल था कि आखिर नीरज शर्मा ने ये पहनावा क्यों पहना है। इस पर उन्होंने कहा कि उन्होंने प्रण लिया है कि अब वो ना सिले हुए कपड़े पहनेंगे, ना पैरों में जूते पहनेंगे। जब तक भ्रष्टाचार का पूरी तरीके से खात्मा नहीं होगा तब तक वो अपनी इस बात पर अड़े रहेंगे। नीरज शर्मा का इल्ज़ाम है कि फरीदाबाद में 2014 में 108 करोड़ रुपए का घोटाला हुआ था और उसी के मामले में वो चाहते हैं कि जिन्होंने भ्रष्टाचारी की उन्हें पकड़ा जाए, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। जब तक भ्रष्टाचार के इस केस में जस्टिस नहीं होगा, इस केस में सुनवाई नहीं होगी और जो लोग इसके जिम्मेदार हैं वो पकड़े नहीं जाएंगे, तब तक वो ना सिले हुए कपड़े पहनेंगे, ना ही पैरों में जूते पहनेंगे, वो इसी गेटअप में रहेंगे। नीरज शर्मा की तस्वीरें काफ़ी वायरल रही सोशल मीडिया पर और लोग हैरान हो गए कि कैसे नीरज शर्मा ने ये एक स्टैंड लिया है।